दोस्तों जब से चंद्रियान 3 का प्रग्यान रोवर चांद के साउथ पोल पर लेंड हुआ है तब से पूरी दुनिया में इसरो इंडिया का नाम हर जगह तारीफे बटोर रहा है और हो भी क्यों ना क्योंकि इसरो दुनिया की पहली स्पेस एजेंसी बनी है जिसने चांद क साउथ पोल रीजन पर लेंड किया है इससे पहले रश्या और जपान दोनों ने ही चांद के साउथ पोल पर लेंड करने का प्रयास किया था लेकिन वेंडों क्रेश लेंडिंग के कारण आसफ़ल रहे थे लेकिन दोस्तों अब ऐसी नियूज भी सामने आ रही है कि प्रग और आफ चले शुरू करते ब्रमान टीवी के आज के इस नए वीडियो को दोस्तों विक्रम लेंडर 23 अगस को चांद की सतय पर लेंड हुआ था इस एतिहासिक लेंडिंग साइट को श्री नरेंद्र मोदी जी ने शिव शक्ती पॉइंट का नाम दिया था इसरों ने प्रग्यान रोवर को 100 मीटर की दूरी तक ट्रैवल करवाया था 2 सब्टेंबर सुबा 8 बजे रोवर और विक्रम लेंडर दोनों को स्लीप मोट में डाल दिया गया था लेकिन रोवर के रिसीवर को आन रखा गया था दोनों को स्लीप मोट में लाने के पीछे का कारण था ल्यूनर नाइट क्युक्कि चान अपना एक और्पिट 14 दिनों में ही पुरा कर लेता है मतलब चान पर 14 दिनों तक रहती है और 14 दिनों तक दिन चान पर फिर से दिन होएगा तब वह सूरिय की रोशनी से अपने को सोलर पैनल के जरीय चार्ज करने लगेगा जिससे वे दोनों एक्टिवेट हो जाएंगे और सिगनल भेजने लगेंगे पर दोस्तों बदकिस्मती से अभी तक हमें कोई भी सिगनल प्रग्यान रोवर से नहीं मिले है इसरो का कहना था कि प्रग्यान रोवर को 22 सब्टेंबर तक एक्टिवेट हो जाना था पर अभी तक हमें कोई भी सिगनल रिसीव नहीं हुए है लगातार इसरो दिन रात एक कर रहे हैं किसी भी तरह प्रग्यान रोवर से कनेक्शन एस्टेबलिश करने वे और दोस्तो हम भी प्रातना करते हैं कि प्रग्या इन रोवर सही सलामत काम करने लगे और हमें सिगनल भेजने लगे अगर अच्छा लगाओ वीडियो तो लाइक करें, कमेंड करें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेर करें और ऐसी वीडियो देखने के लिए ब्रह्माण टीवी को सब्सक्राइब करें तो मिलते हैं इस नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाई